SBT News पर इस वक्त की बड़ी खबर, पूर्व पार्षद के बेटे से 15 लाख रुपए की लूट, बाइक सवार युवक की आंखों में मिर्च डालकर दिया वारदात को अंजाम। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय की घटना। श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर पुरानी आबादी ग्रीन पार्क के निकट आज दिन दहाड़े बाइक सवार एक युवक की आंखों में मिर्च डालकर 15 लाख रुपए की नकदी लूट ली गई। घटना की सूचना मिलने पर पुलिस मौके पर पहुंची। पुलिस ने इलाके के सीसीटीवी कैमरे की फुटेज खंगाली, लेकिन लुटेरों का कोई भी सुराग नहीं लग पाया। ये घटना पूर्व पार्षद एवं शराबी व्यवसायी प्रेम नायक के बेटे के साथ हुई। जानकारी के अनुसार पुरानी आबादी के निवासी गौरव नायक आज दोपहर करीब सवा एक बजे उधम सिंह चौक से ग्रीन पार्क की तरफ बाइक पर 15 लाख रुपए की नकदी लेकर जा रहा था। गौरव ने रुपयों से भरा बैग बाइक पर आगे रखा हुआ था। गौरव नायक जैसे ही ग्रीन पार्क के पास पहुंचा तो पीछे से आए स्प्लेंडर बाइक पर सवार दो युवकों ने गौरव की आंखों में मिर्च पाउडर फेंक दिया। पल भर में अज्ञात युवक रुपयों से भरा बैग छीनकर फरार हो गए। युवक का शोर शराबा सुनकर आसपास के लोग इकट्ठे हो गए। लोगों ने गौरव को संभाला और पुलिस को सूचना दी। सूचना मिलने पर एएसआई भरत प्रसाद और पुलिस का गश्ती दल मौके पर पहुंच गया। पुलिस ने इलाके में नाकाबंदी करवाई, लेकिन लुटेरों का कोई भी पता नहीं चल पाया। एएसआई भरत प्रसाद ने बताया कि पूर्व पार्षद प्रेम नायक का पुत्र गौरव नायक शराब ठेकों से नकदी लेकर घर की तरफ जा रहा था। इलाके के सीसीटीवी कैमरों की फुटेज को खंगाला जा रहा है। अभी मौके पर हैं। बैग में 15 लाख रुपए की नकदी थी या कम राशि, इस बारे में तस्दीक की जा रही है। गौरतलब है कि ग्रीन पार्क और जनता ट्रक यूनियन पुलिया पर शराबियों और नशेड़ियों का जमावड़ा रहता है। आशंका है कि अज्ञात युवकों ने लूट की वारदात को अंजाम देने से पहले रैकी की होगी। उधर पूर्व पार्षद प्रेम नायक का कहना है कि वो चिंतपूर्णी जा रहे थे, रास्ते में ही उन्हें इस घटना की जानकारी मिली है। अब वे बीच रास्ते से ही वापस श्रीगंगानगर आ रहे हैं। अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।